हेलो एवरीवन, आप सभी का CheezyCode में स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Hilt के बारे में बात करेंगे, देखेंगे कि Hilt है क्या, Dagger2 और Hilt के बीच में क्या डिफरेंस है और भी बहुत कुछ। तो शुरू करते हैं हमारा लेक्चर। तो Hilt एक dependency injection की लाइब्रेरी है Android के लिए। तो Android में हमारे पास डिफरेंट लाइब्रेरीज हैं dependency injection को इंप्लीमेंट करने के लिए, जैसे कि हमारे पास Dagger2 है, कॉइन है। तो Hilt एक अनदर लाइब्रेरी है जो हमें गूगल ने प्रोवाइड करी है। तो गूगल रिकमेंड करता है कि जितने भी हमारे नए प्रोजेक्ट्स हैं, अगर उसमें हमें dependency injection को यूज़ करना है तो उसके लिए हम लोग Hilt का यूज़ करें। तो बेसिकली Hilt जो है वो आपको एक स्टैंडर्ड तरीका प्रोवाइड करता है dependency injection को इंप्लीमेंट करने के लिए। तो Android में सबसे पॉपुलर जो dependency injection फ्रेमवर्क है वो है Dagger2। तो मोस्टली जो हमारा कोड होता है वो हम लोग Dagger2 में ही लिख रहे थे अभी तक, बट उसमें पंगा ये था कि सब लोग अपने तरीके से कोड लिख रहे थे। कहीं पे components थे, कहीं पे सब components इंप्लीमेंटेड थे, कहीं पे अलग तरीके से scopes इंप्लीमेंटेड थे। या components की अगर बात करें तो components के बीच में जो रिलेशनशिप होती है, सब components कहाँ बनाने हैं, कंपोनेंट के बीच में डिपेंडेंसीज कैसे डिफाइन करनी है, कंपोनेंट के अंदर या तो फैक्ट्रीज का यूज़ हो रहा था या बिल्डर पैटर्न का यूज़ हो रहा था। तो डिफरेंट डिफरेंट तरीके से लोग इंप्लीमेंट कर रहे थे, तो कोई स्टैंडर्ड नहीं था। अब डैगर का जो लर्निंग कर्व है वो थोड़ा सा बड़ा होता है, मतलब उसका कोड समझने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो गूगल ने क्या किया, इसको स्टैंडर्डाइज कर दिया। तो Hilt ने क्या किया, ये जो पूरा प्रोसेस था उसको स्ट्रीमलाइन कर दिया। तो जितना भी आपका कोड जनरेट होगा बिहाइंड द सीन्स वो आपका डैगर का ही कोड होगा, बट उसको लिखने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा। तो Hilt ने कुछ स्टैंडर्ड तरीके डिफाइन कर दिए हैं कि अगर आपको DI को इंप्लीमेंट करना है तो आपको इस तरीके से कोड लिखना है। तो अगर इसे सिंपल शब्दों में बोलूँ, Hilt जो है वो एक रैपर है आपकी डैगर की लाइब्रेरी के ऊपर। तो जितना भी कोड जनरेट होगा आपका वो डैगर का ही कोड जनरेट होगा, बट Hilt ने थोड़ी सी चीज़ें आसान कर दी हैं आपके लिए। बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो प्री डिफाइंड हैं। अब क्योंकि जो Hilt है वो Android के लिए डेवलप किया गया है, तो जितने भी हमारे स्टैंडर्ड्स हैं और कन्वेंशंस हैं वो Android को फोकस में रख के किए गए हैं। मतलब हमारे पास एक एप्लीकेशन क्लास होगी तो उसके लिए हमारे पास कुछ चीज़ें हैं, हमारे पास activities होती हैं तो उसके लिए हमारे पास कुछ चीज़ें हैं, fragments हैं हमारे पास तो उसके लिए कुछ चीज़ें हैं। तो इस तरीके से ये Hilt काम करता है। तो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। तो Hilt और डैगर दोनों अलग अलग चीज़ें नहीं है। Hilt behind the scenes Dagger का ही यूज़ करती है अपना कोड जनरेट करने के लिए, बट कुछ एडिशनल कन्वेंशंस ऐड हो गई हैं, कुछ एडिशनल स्टैंडर्ड्स डिफाइन कर दिए गए हैं Hilt के अंदर, जिससे हमारी लाइफ थोड़ी सी ईजी हो जाए। मतलब एज अ डेवलपर अगर मुझे dependency injection को इंप्लीमेंट करना है तो मेरी लाइफ थोड़ी सी ईजी हो गई है। तो आगे बढ़ते हैं। अब Hilt जो है वो बिहाइंड द सीन्स डैगर का ही यूज़ करती है, तो अगर आपको डैगर की थोड़ी सी नॉलेज है तो समझना थोड़ा सा ईजी हो जाएगा। बट ऐसा कुछ रिक्वायरमेंट नहीं है कि आपको डैगर आना ही चाहिए तभी आप Hilt इंप्लीमेंट कर पाएंगे। बट मेरे को ऐसा लगता है कि दोनों चीज़ें आनी चाहिए, क्योंकि Android के जो आपके पास पुराने प्रोजेक्ट्स होंगे उसमें डैगर इंप्लीमेंटेड होगा तो आपको डैगर पे भी काम करना आना चाहिए, और आपके जो नए प्रोजेक्ट्स होंगे जिसमें Hilt इंप्लीमेंटेड है तो आप उस पर भी काम कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि थोड़ी सी नॉलेज है कि डैगर किस तरीके से काम करता है। तो अगर आप एक Beginner हैं और सीधा Hilt के साथ इंप्लीमेंट करना चाहते हैं तो उसके लिए एक सेपरेट वीडियो होगा जिसमें सिर्फ Hilt के बारे में बात की जाएगी, डैगर का कोई रेफरेंस नहीं होगा। तो आगे बढ़ते हैं। अब डैगर में हमने क्या किया था, कुछ scopes डिफाइन किए थे। तो हमारे पास एक सिंगलटन स्कोप था, एक्टिविटी के लिए हमने एक एक्टिविटी स्कोप डिफाइन किया था। तो इस तरीके से हमारे पास डिफरेंट scopes थे। सिमिलरली हमने डिफरेंट components क्रिएट किए थे। एक हमारा एप्लीकेशन लेवल का कंपोनेंट था और एक हमारा एक्टिविटी लेवल के लिए कंपोनेंट था।
इन components के बीच में हमने डिपेंडेंसीज डिफाइन करी थी कि कुछ हमारे सब components होंगे या हमारे पास components के अंदर एक डिपेंडेंसी वाला एट्रीब्यूट था, उसका हमने यूज़ किया था। सिमिलरली जो हमारे रन टाइम वाले ऑब्जेक्ट्स होते हैं उसके लिए हमने बाइंडिंग्स डिफाइन करी थी, जैसे कि हमारा एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट हो गया। तो जैसे हमारी एप्लीकेशन रन होती है तभी हमें ये एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट मिलता है। तो रन टाइम पे जो वैल्यूज़ होती हैं उसके लिए हमें बाइंडिंग्स डिफाइन करनी होती है और हमने मॉड्यूल्स डिफाइन किए थे जो हमारी डिपेंडेंसीज प्रोवाइड करते हैं। तो इन सारी चीज़ों को यूज़ करके हम लोग डैगर की मदद से dependency injection को इंप्लीमेंट करते हैं। तो अगर मैं डिफरेंट Android प्रोजेक्ट्स की बात करूँ जहाँ पे डैगर इंप्लीमेंटेड होता है तो ये सारा कोड हमें लिखना ही पड़ता है। मतलब ये एक तरीके का हमारा boilerplate है जो हमें बार बार लिखना होगा जितने भी हमारे Android प्रोजेक्ट्स होंगे। तो Hilt ने क्या किया, इन्हीं चीज़ों को स्टैंडर्डाइज कर दिया। मतलब ये चीज़ें स्टैंडर्डाइज कर दी कि बार बार हमें ये लिखना नहीं पड़ेगा, उसने हमारे लिए कुछ प्री डिफाइंड चीज़ें बना के रख दी। तो Hilt ने क्या किया, हमारे लिए कुछ प्री डिफाइंड scopes डिफाइन कर दिए। तो हम लोग खुद से scopes नहीं बनाएंगे, Hilt ने हमें कुछ scopes प्रोवाइड किए उन्हीं का यूज़ करेंगे। सिमिलरली हमारे पास कुछ प्री डिफाइंड components आ गए, उन्हीं का यूज़ करके हम लोग अपनी डिपेंडेंसीज को कंज्यूम करेंगे। और इन components के बीच में हमारे पास एक प्री डिफाइंड हायरार्की है, तो हमारे पास एक पेरेंट चाइल्ड की रिलेशनशिप है। तो ये जो हमारा एप्लीकेशन वाला components होगा वो हमारा टॉप लेवल का components होगा। उसके बाद हमारे पास एक्टिविटी का components आता है। तो ये जो हमारा एक्टिविटी वाला components है वो उसका चाइल्ड है, मतलब एप्लीकेशन का चाइल्ड है। तो एप्लीकेशन components के अंदर जितने भी ऑब्जेक्ट्स होंगे उनको वो बाय डिफ़ॉल्ट एक्सेस कर पाएगा क्योंकि इनके बीच में पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप है। तो इस तरीके से हमारी हायरार्की डिफाइंड होगी। सिमिलरली ये जो हमारे कुछ कॉमन ऑब्जेक्ट्स होते हैं जैसे कि हमारा एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट हो गया या एक्टिविटी कॉन्टेक्स्ट हो गया, ये हमें बाय डिफॉल्ट मिलेंगे। इसके लिए हमें कुछ कोड नहीं लिखना पड़ेगा। तो ये जो रन टाइम बाइंडिंग्स वाला कोड है ये भी हम अवॉइड कर सकते हैं। बस हमें सिर्फ मॉड्यूल्स लिखने होंगे। मॉड्यूल्स भी हमें इसलिए लिखने क्योंकि कुछ ऑब्जेक्ट्स जो होते हैं वो हमारे बिल्डर पैटर्न का यूज़ कर रहे होते हैं या हमारे पास कुछ इंटरफेसेस होते हैं, तो इसके लिए हमें मॉड्यूल्स लिखने होंगे। तो ये वही मॉड्यूल्स हैं जो हम लोग डैगर में क्रिएट करते हैं और सेम मॉड्यूल्स हम लोग Hilt में भी डिफाइन करेंगे, बस लिखने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट होगा। तो इसके बारे में आगे बात करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इतना सारा जो कोड है हमें लिखने की ज़रूरत नहीं है, ये सारी इंप्लीमेंटेशन हमें Hilt प्रोवाइड करके देगा। तो कम कोड लिखेंगे और ज़्यादा चीज़ें अचीव कर पाएंगे। तो ये बेनिफिट है Hilt का। तो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा कि क्या क्या चीज़ें हमें मिल रही हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से हमारे पास ये कुछ components हैं जो कि हमारे लिए बाय डिफ़ॉल्ट क्रिएट किए गए हैं। तो Android की जो भी कॉमन क्लासेस होती हैं जैसे कि हमारी एप्लीकेशन क्लास है, एक्टिविटी है, फ्रैगमेंट है, तो उन सब के कॉरस्पॉन्डिंग हमारे पास components हैं। तो इन कंपोनेंट की मदद से हम लोग अपनी डिपेंडेंसीज को एक्सेस करते हैं। तो हमारी एप्लीकेशन क्लास के लिए सिंगलटन components है, viewmodel के लिए हमारे पास ये viewmodel components है, एक्टिविटी के लिए हमारे पास ये एक्टिविटी components है। तो इस तरीके से ये डिफरेंट components हैं जिनका हम लोग यूज़ करेंगे। सिमिलरली अगर मैं इनकी हायरार्की की बात करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से हमारे पास ये हायरार्की है। तो ये जो हमारा सिंगलटन वाला components है ये हमारा एप्लीकेशन लेवल का components होता है, तो इसलिए ये सबसे टॉप पे है। उसके बाद हमारे पास ये डिफरेंट components हैं, ये हमारे पास एक्टिविटी components है और उसके अंदर हमने फ्रेगमेंट components डिफाइन किया है। तो ये जो हमारा सिंगलटन components है ये सबका पेरेंट है और ये जो हमारा एक्टिविटी वाला components है इसका चाइल्ड है। तो जो भी डिपेंडेंसीज आप यहाँ पे डिफाइन करेंगे वो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे अवेलेबल होंगी। उसके लिए मुझे कुछ कोड नहीं लिखना पड़ेगा क्योंकि ये वाला जो हमारा components है ये इसका सब components है। सिमिलरली ये जो हमारा फ्रेगमेंट components है ये इसका सब components है।
तो अगर मैं कोई भी डिपेंडेंसीज यहाँ पे डिफाइन करता हूँ वो बाय डिफ़ॉल्ट मुझे इस components के अंदर अवेलेबल होंगी। तो इस तरीके से हमारी ये पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप काम करती है। तो अगर मैं डैगर के कॉन्टेक्स्ट में बात करूँ तो ये जितने भी हमारे components हैं जो कि इसके चाइल्ड हैं वो हमारे सब components हैं। अब सब कंपोनेंट जो होते हैं वो बाय डिफ़ॉल्ट अपने पेरेंट components की जितनी भी डिपेंडेंसीज होती हैं उसको एक्सेस कर पाते हैं। इसलिए जो एक्टिविटी कंपोनेंट है वो इस पेरेंट कंपोनेंट की यानी सिंगलटन कंपोनेंट की सारी डिपेंडेंसीज को एक्सेस कर पाएगा, क्योंकि ये हमारा सब कंपोनेंट है। तो इस तरीके से ये हमारी हायरार्की काम करती है। सिमिलरली हमारे पास कुछ प्री डिफाइंड scopes हैं। तो ये जो हमारा सिंगलटन कंपोनेंट है उस पर ये एनोटेशन लगी हुई है एट द रेट सिंगलटन, और हमारे एक्टिविटी वाले कंपोनेंट पे एक्टिविटी स्कोप लगी होती है और फ्रेगमेंट कंपोनेंट पे फ्रेगमेंट स्कोप। तो कोई भी मुझे ऑब्जेक्ट को सिंगलटन बनाना होता है किसी पर्टिकुलर कंपोनेंट के अंदर तो उसमें मैं इन एनोटेशन का यूज़ करूँगा। तो scopes जो होते हैं हमारी बाउंड्री डिफाइन करते हैं कि इस बाउंड्री के अंदर, मतलब इस कंपोनेंट की बाउंड्री के अंदर ये जो हमारा ऑब्जेक्ट है ये सिंगलटन होगा। तो अगर मैं किसी ऑब्जेक्ट को एक्टिविटी स्कोप करता हूँ तो उस एक्टिविटी के अंदर सिंगलटन होगा। जैसे हमारी नई एक्टिविटी क्रिएट होगी तो हमें एक नया ऑब्जेक्ट मिलेगा। अगर मैं किसी को सिंगलटन मार्क करता हूँ तो हमारा एप्लीकेशन वाइड सिंगलटन होगा। तो इस तरीके से हमारी ये scopes एनोटेशन काम करती हैं। अब हमारे पास कुछ default bindings भी हैं, मतलब कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट्स जो हमें रन टाइम पे मिल रहे थे तो वो बाय डिफ़ॉल्ट हमारे को अवेलेबल होते हैं Hilt के अंदर, उसके लिए हमें कुछ कोड नहीं लिखना पड़ता। जैसे कि मुझे एप्लीकेशन का कॉन्टेक्स्ट चाहिए तो वो हमें बाय डिफ़ॉल्ट मिलेगा इस सिंगलटन कंपोनेंट के अंदर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एप्लीकेशन का जो ऑब्जेक्ट है हमें बाय डिफ़ॉल्ट मिलता है। सिमिलरली इस एक्टिविटी कंपोनेंट के अंदर हमें ये दोनों ऑब्जेक्ट्स मिलते हैं, एप्लीकेशन का ऑब्जेक्ट भी मिलता है जिससे हम लोग एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट को एक्सेस कर पाए, और हमारे पास एक्टिविटी का ऑब्जेक्ट भी है, जो भी हमारी करंट एक्टिविटी होती है उसका भी रेफरेंस मिलता है हमें। तो इस तरीके से हमारे पास default bindings होती हैं, इसके लिए हमें कुछ कोड नहीं लिखना पड़ता। तो ये सारी चीज़ें जो है हमें Hilt ने प्रोवाइड करी हैं, इसके लिए हमें कुछ एडिशनल कोड नहीं लिखना है, हमें बस इसका यूज़ करना है। हमारे पास कुछ एनोटेशंस होंगी, उनको हम लोग अपनी क्लासेस पे लगाएंगे और हमारा काम डन हो जाएगा। तो जो भी कॉन्सेप्ट्स हमारे डैगर के हैं वो सारे कॉन्सेप्ट्स आपके Hilt पे भी अप्लाई होते हैं, बट Hilt ने आपको एक स्ट्रक्चर प्रोवाइड कर दिया है, आपके लिए कुछ components बना दिए हैं, कुछ एनोटेशंस बना दिए हैं, उन्हीं का यूज़ करके आप इन सब चीज़ों को यूज़ कर पाओगे। हमें खुद से बहुत सारी चीज़ें नहीं बनानी है, वो हमें प्री डिफाइंड मिलेंगी। तो हमने क्वालिफायर्स के बारे में बात करी थी, बाइंड्स एनोटेशन के बारे में बात करी थी, मल्टी बाइंडिंग के बारे में बात करी थी, तो वो सारे कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे भी वर्क करेंगे। ऐसा नहीं है कि जो आपकी डैगर की नॉलेज है वो वेस्ट हो जाएगी, बल्कि जिनको डैगर आता होगा उनके लिए थोड़ा सा ईजी हो जाएगा समझना, उनको क्लैरिटी रहेगी कि ये चीज़ कैसे इंप्लीमेंट हुई है पीछे। तो फ्यूचर वीडियोज़ में ये सारे कॉन्सेप्ट्स को इंप्लीमेंट करके देखेंगे। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें। अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। आपका कोई सजेशन है तो हमें कमेंट्स के थ्रू बताएं। Thank you for watching. आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।
ये लैंग्वेज भी सीख लो, वो लैंग्वेज भी सीख लो, जीवन एक रेस है, ऊपर चढ़ना सीख लो, हो जाए जब सब कुछ घुट घुट मरना सीख लो, उठा के बस्ता नाप के रास्ता, हर कोई चला है आईटी में, IT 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 में, IT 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 IT.